Good morning all of you, welcome back to the episode. जैसा कि पिछले एपिसोड में अपन ने बहुत सारी चीज़ें सीखी लेटर राइटिंग के बारे में। लेटर राइटिंग के बारे में सीखा तो ये कंपोजिशन सेक्शन बी का पार्ट था। चलिए अपन थोड़ा सा पेपर का देखते हैं सेटिंग, पेपर सेटिंग कैसे होती है, क्या होता है। जैसा कि आपको पता है सेक्शन में बटा हुआ पेपर है, सेक्शन ए बी सी। तो सेक्शन ए, सेक्शन ए में दो पैसेज आते हैं, question number one to nine, question number one to nine एक अनसीन पैसेज आता है। जो पेपर आपका सेट होता है, पेपर में जो क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चन को थोड़ा सा अपन समझें, किस प्रकार से पेपर आएगा, कैसे पेपर की जो है प्रिंटिंग रहेगी, किस प्रकार से क्वेश्चन, कौन सा क्वेश्चन कहाँ आएगा। तो सेक्शन ए अनसीन पैसेज आएगा और उसमें नाइन क्वेश्चन आएंगे। How many question? One to nine. और फिर question number ten and eleven, question number ten and eleven, ये दो क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन भी आपके पैसेज में से पूछे जाएंगे। इसमें भी एक पैसेज दिया जाएगा। तो देखिए इसका मतलब सेक्शन ए, सेक्शन ए में दो पैसेज आएंगे, एक अनसीन पैसेज जिसमें question number one to nine पूछा जाएगा, एक फिर पैसेज आएगा जिसमें ओनली टू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो क्वेश्चन। और ये दो क्वेश्चन कौन से हैं, किस प्रकार के दो क्वेश्चन हैं? देखो क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो है नोट मेकिंग का। नोट मेकिंग, नोट बनाइए, जो पैराग्राफ दिया है उसके मेन पॉइंट्स फाइंड आउट कीजिए और उसमें नोट्स बनाइए, नोट मेकिंग आएगा। और question number eleven, question number eleven जो पैसेज दिया है उस पैसेज की summary, summary of the given passage और उस पैसेज का सूटेबल टाइटल। मार्किंग स्कीम देखिए, वन टू नाइन है, it carry nine marks.
पहला पैसेज जिसमें क्वेश्चन फर्स्ट टू नाइन दिया है सेक्शन ए का, यानी फर्स्ट पेज ये जो आपका पेज है वो सेक्शन ए में, सेक्शन ए में क्या देगा, अनसीन पैसेज। अनसीन पैसेज में नौ क्वेश्चन, पहला पैसेज में nine questions, each question carry one mark, equal marks. इसका मतलब नौ क्वेश्चन है तो नौ मार्क का होगा, नाइन मार्क का होगा। और दूसरा पैसेज जो दिया है question number ten and eleven, question number ten में नोट मेकिंग, नोट मेकिंग ये जो क्वेश्चन टेन और इलेवन है ये सिक्स मार्क, और इसमें नोट मेकिंग वाला जो क्वेश्चन है वो फोर मार्क का, और समरी एंड टाइटल ये टू मार्क्स का। ये दोनों मिला करके question number ten and eleven जो दूसरा पैसेज आएगा, जो, जो दूसरा अवतरण आपके उसमें क्वेश्चन पेपर में दिया जाएगा। तो इसका मतलब section A, section A how many marks, fifteen marks, fifteen marks का सेक्शन ए होगा, जिसमें दो पैसेज आएंगे और दो पैसेज में अलग-अलग प्रकार से क्वेश्चन का पैटर्न होगा। तो चलिए आज अपन इस एपिसोड में डिस्कस करते हैं question number one to nine किस प्रकार से अनसीन पेज को सॉल्व, अनसीन पैसेज दिया है उस अनसीन पैसेज को अपन सॉल्व करेंगे, किस प्रकार से अपन अनसीन पैसेज को सॉल्व कर सकते हैं और क्या-क्या प्रिकॉशंस, सावधानियां आप उसमें रख सकते हैं। तो चलिए अपन पैसेज की बात करते हैं। जो सेक्शन ए में पहला क्वेश्चन आता है, क्या-क्या सॉल्व करना है, किस प्रकार से स्टेप लेने हैं आपको। पैसेज को सॉल्व करते समय जब आप पैसेज को अटेंड कर रहे हैं, question number one to nine attend कर रहे हैं, उस समय आप किस प्रकार से पैसेज को सॉल्व कर सकते हैं। तो लोग यार पैसेज को सॉल्व करते समय क्या-क्या आपको स्टेप लेने हैं, मैं मेरे तरीके से आपको समझाना चाहूँगा किस प्रकार से इसको सॉल्व करना है, किस प्रकार से आप एक पैसेज को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मैं मेरा सिंपली मेथड आपको समझाता हूँ कि पैसेज को सॉल्व कर रहे हैं तो पैसेज को सॉल्व करते समय कुछ स्टेप लेना है, जिसमें फर्स्ट स्टेप, यदि आप इस स्टेप से चलेंगे तो आपको पैसेज को सॉल्व करना बहुत इजी हो जाएगा। पैसेज सॉल्व करोगे तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो पहला स्टेप क्या होगा? पहला स्टेप होगा read the passage at a glance. At a glance read the passage at a glance. Look here, आपको पैसेज को सरसरी तौर पे पढ़ना है। पहला स्टेप क्या? सरसरी तौर पे पढ़िए। किसके लिए? सो that उसका कंटेंट, उसका सब्जेक्ट मैटर आपको पता चल जाए कि जो पैसेज दिया है उसका सब्जेक्ट मैटर क्या है, किस विषय वस्तु पर यह पैसेज दिया गया। तो पहला स्टेप ये लेना थॉरली। देखो, एक तो क्या है कि आप पैसेज को पढ़ते ना, कई बच्चे क्या गलतियां करते हैं, कई बच्चे सीधे पैसेज को देखा और क्वेश्चन में चले जाते हैं, और जितने क्वेश्चन है उतनी बार पैसेज को पढ़ डालते हैं। क्यों? कि उन्होंने पैसेज को पढ़ा ही नहीं, उनके कंटेंट टच में आया नहीं, सब्जेक्ट मैटर टच में आया नहीं, वो सीधे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो जितने क्वेश्चन है उतने क्वेश्चन आपको उतनी बार आपको पैसेज पढ़ना पड़ेगा। तो इससे क्या होता है, इससे एक तो आपका टाइम वेस्ट होता है, और जितना समय देना चाहिए उससे ज़्यादा समय लग जाता है। बच्चे आधे घंटे से ज़्यादा टाइम इस सेक्शन ए को सॉल्व करने में दे देते हैं। सेक्शन ए को सॉल्व कर रहे हैं तो कम से कम पौन घंटा एक घंटा भर लगा देते हैं। फिर उनको पता चलता है कि एक सेक्शन को सॉल्व करने में एक घंटा निकल गया, वन आवर उन्होंने स्पेंड कर दिया। तो क्या करना है आपको, ये स्टेप जो दिए हैं इन स्टेप को फॉलो करना है। पहला, read the passage at the glance, और क्या करना है, उसके कंटेंट और सब्जेक्ट मैटर को टच करना है। जो पैसेज दिया उसका सब्जेक्ट मैटर क्या है। नंबर टू, दूसरा step, read the passage again. Read the passage, हालांकि दो तीन बार तो आपको पढ़ना ही पड़ता है, लेकिन पढ़ने का एक सिस्टम होना चाहिए। पैसेज को आप पढ़ते हैं तो पैसेज को पढ़ने में दो तीन बार पढ़ना ही है, नो डाउट, बट पैसेज को किस प्रकार का मेथड लेवे कि उसको पढ़ करके हम उसके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। तो क्या दिया, रीड द पैसेज थॉरली, ऊपर एक वर्ड काम में लिया है। क्या वर्ड काम में लिया? कि पैसेज को एट ए ग्लैंस पढ़िए, पैसेज को सरसरी तौर पे पढ़िए और पैसेज को थॉरली पढ़िए। पहले जब आपने पैसेज को पढ़ा तो आपके एक पॉइंट नोट किया, आप उसके सब्जेक्ट मैटर के टच में आए, उसमें क्या कंटेंट दिया उसके टच में आए। तो इसका मतलब पैसेज का जो कंटेंट है, पैसेज का सब-, जो सब्जेक्ट मैटर है वो आपको पता चला कि भाई इसके बारे में ये पैसेज दिया। फिर चलिए रीड द पैसेज थॉरली, तो फिर इसका क्या होगा? थॉरली, अब थॉरली पढ़ना है, थॉरली कंप्लीटली, अब आपको पूर्ण रूप से पैसेज को पढ़ना है। कैसे पढ़ोगे, क्या करोगे, इस समय क्या होगा? जब इस समय आपको पैसेज की रीडिंग करनी है, एट दैट टाइम आपको लगेगा कि उसमें कुछ न्यू वर्ड्स आए जो आपको नहीं आते। आएगा ये तो मैं भी पॉसिबल, नए शब्द आपको मिलेंगे, डिफिकल्ट वर्ड्स मिलेंगे, डिफिकल्ट वर्ड्स मिलेंगे, फ्रेजेस मिलेंगे, कई फ्रेज ऐसे मिलेंगे जो आपको समझ में नहीं आते हैं, कई सेंटेंस मिलेंगे, पूरे के पूरे सेंटेंस आपको समझ में नहीं आते हैं। न्यू वर्ड्स मिलेंगे, फ्रेजेस मिलेंगे और सेंटेंस मिलेंगे जिनका आपको ट्रांसलेशन समझ में नहीं है या आपके कॉम्प्रिहेंशन करने में उसको दिक्कत हो रही है। तो डोंट वरी, नया वर्ड आपको मिलेगा, न्यू वर्ड्स, वो तो फॉरेन लैंग्वेज है और फॉरेन लैंग्वेज में नए वर्ड्स आपको मिलेंगे। It is difficult to master the foreign language. हमारी लोकल लैंग्वेज को जो हम बोलते हैं, इस लैंग्वेज में भी कई ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हमारी पकड़ में नहीं आते। तो फिर ये तो फॉरेन लैंग्वेज है और वो भी इंग्लिश। तो इंग्लिश में आपको क्या मिलेंगे, जब आप दूसरी बार उसको थॉरली पढ़ रहे हैं, जब आप उसको बड़ी डीपली पढ़ रहे हैं, तो उसमें आपको न्यू वर्ड्स मिलेंगे, फ्रेजेस मिलेंगे जिनका मीनिंग आपको समझ में नहीं आएगा, सेंटेंस मिलेंगे, मैं भी पॉसिबल कई बार पूरा जो पैराग्राफ दिया उस पैराग्राफ का मीनिंग भी अपने को टच में नहीं आता। तो फिर इसमें टेंस्ड होने की आवश्यकता नहीं है।
समझना क्या है, क्या स्किल, किस स्किल को आपका स्किल चेक कर रहा है, वो कैसी स्किल, ये स्किल चेक कर रहा है कि बच्चे में कॉम्प्रीहेंशन एबिलिटी कितनी है। एक्चुअल में पैसेज क्या करते हैं, पैसेज आपका comprehension power, comprehension, what is the comprehension? Comprehension समझ, भाषा को समझने की शक्ति कितनी है, आप में भाषा को समझने की योग्यता कितनी है, एबिलिटी कितनी है। ये वाली चीज कॉम्प्रीहेंशन एबिलिटी, पैसेज को समझने की योग्यता आप में कितनी है, इसके लिए क्वेश्चन है, इसके लिए पैसेज है। तो उसमें नए वर्ड्स भी मिलेंगे, फ्रेजेस भी मिलेंगे, सेंटेंस भी मिलेंगे। नहीं समझ में आते हैं तो ऐसा नहीं कि बस सिर पकड़ के बैठ गए, इस वर्ड का मीनिंग नहीं आता और ये फ्रेज समझ में नहीं आया, ये सेंटेंस पकड़ में नहीं आया। बट आपको क्या करना है, आपको जो चीज़ समझ में नहीं आ रही है, मान लीजिए कोई वर्ड समझ में नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, उस वर्ड को उस वर्ड की तरह ही समझ लो। कैसे? कहीं कोई सेंटेंस की स्ट्रक्चर दी है, मान लीजिए कोई एक वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है और ये वाला वर्ड आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो बहुत इजी है। सबसे पहले उस वर्ड को ऐसा समझिए कि ये सेंटेंस में क्या है, ये सेंटेंस में ये वर्ड जो आया है वो पार्ट्स ऑफ स्पीच में से कौन सा वर्ड है, कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। पार्ट्स ऑफ स्पीच ये क्या है? प्रीवियस क्लासेज में आपने देखा कि एक सेंटेंस में कोई वर्ड का एनालिसिस करना हो तो हम उसके पार्ट्स ऑफ स्पीच पे जाते हैं कि ये sentence according to the grammar क्या है, पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने, आठ, एट है। अब ये पार्ट्स ऑफ स्पीच एट में से क्या है? नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब है, एडजेक्टिव है या एडवर्ब है। किस जगह वो यूज में आ रहा है, वो जो डिफिकल्ट वर्ड आपको नहीं आ रहा है उसको पेंसिल रखिए अपने पास में, शीशा पेंसिल, और पेंसिल से उसको अंडरलाइन कीजिए कि ये वर्ड मेरे को समझ में नहीं आया। अब उस वर्ड को उसी रूप में नाउन की जगह आया, ये प्रोनाउन की जगह आ रहा है या वर्ब की जगह आ रहा है, एडजेक्टिव की जगह आ रहा है, एडवर्ब की जगह आ रहा है, किस तरीके से वो उस सेंटेंस में यूज में आ रहा है, तो उसको उसी तरीके से समझ लीजिए। इतना सा आपको पकड़ में आना चाहिए। यदि ये वाला नहीं आया आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच समझ में नहीं आया, उस वर्ड का जो प्लेस वैल्यू है, किस जगह पे वो आ रहा है, वो यदि आपको समझ में नहीं आया तो फिर वो वर्ड्स आपको पकड़ में नहीं आएगा, वो शब्द आपके टच में नहीं आएगा। तो ये याद रखें। एक एग्जांपल समझे कैसे सर ये कैसे हो सकता है। तो देखिए, the doctor checked the patient and allowed him to take his meal. अब इस सेंटेंस को देखिए, ये एक सेंटेंस, इजी सेंटेंस लिया मैंने, इसमें तो सारे वर्ड्स क्योंकि आपके टच में होंगे, ऐसी बात नहीं है कि इस लेवल पे आके कोई ऐसा वर्ड भी नहीं है डिफिकल्ट वर्ड इसमें जो आपको नहीं आ रहा हो। फिर भी देखिए, मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि हम सेंटेंस में किसी वर्ड का प्लेस वैल्यू देखें। कैसे? ये सेंटेंस कैसा है? Simple sentence. There are five types of the sentence. पहले तो सेंटेंस का टाइप देखें, कौन सा सेंटेंस है, असर्टिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव है, इंपरेटिव है, ऑप्टेटिव है या एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। तो ये ऐसा सेंटेंस का टाइप देखें आप। फिर उस सेंटेंस में देखें कि जो वर्ड आपको नहीं आ रहा, मान लीजिए आपको ये वाला वर्ड नहीं आ रहा, मान लीजिए पेशेंट वर्ड आपको नहीं आ रहा, आता होगा ऐसी बात नहीं है, बट मैं इमेजिनेशन, कल्पना कीजिए कि ये वाला वर्ड नहीं आता है, तो फिर कैसे सॉल्व करें। ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, बस इतना समझ लोगे कि सेंटेंस में ये ऑब्जेक्ट की जगह है। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है, किसी सेंटेंस में किसी वर्ब का ऑब्जेक्ट क्या होता है, वो वर्ब हो सकता है, सॉरी किसी सेंटेंस का कोई ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, वो नाउन हो सकता है, वो प्रोनाउन हो सकता है, वो प्रॉपर नाउन हो सकता है, वो कॉमन नाउन हो सकता है। नाउन है तो नाउन में से कैसी नाउन है, तो ये चीज़ आपकी समझ में आनी चाहिए। मान लीजिए अब इसका नहीं आया तो क्या करेंगे, the doctor check the patient, तो बस इस पेशेंट को पेशेंट ही रहने दो। डॉक्टर ने पेशेंट को चेक किया, चेक का भी मीनिंग आपको हिंदी प्रॉपरली नहीं जाना इतना। डॉक्टर ने पेशेंट को चेक किया, चेक्ड, इसका मतलब it is the second form of the verb, past tense है। डॉक्टर ने पेशेंट को चेक किया एंड और उसको, उसको उसका मील लेने के लिए अलाउ किया। अलाउ, हम क्या करते हैं, प्रॉपरली वर्ड पे चले जाते हैं कि इसका हिंदी वर्ड क्या है, और हिंदी वर्ड जब तक माइंड में नहीं आता तो सारी बातें स्लिप हो जाती हैं माइंड से। तो बी केयरफुल कि कोई भी आपको पेपर में हिंदी वर्ड नहीं पूछ रहा, कोई भी आपको ऐसा नहीं कि इसका वर्ड मीनिंग लिखिए, नॉट ए सिंगल वर्ड आपको पेपर में हिंदी वर्ड नहीं मिलेगा, एक भी शब्द हिंदी का नहीं मिलेगा और नहीं कोई हिंदी का वर्ड पूछ रहा है। आपको इंग्लिश टू इंग्लिश उसको कॉम्प्रिहेंस करना है, इंग्लिश टू इंग्लिश उसको समझना है। तो सेकंड रीडिंग थॉरोली करनी है, उसमें नए वर्ड्स, फ्रेजेस, सेंटेंस जो आपको डिफिकल्ट लग रहे हैं उनको नोट करना कि ये वर्ड मीनिंग नहीं आ रहा है, ये फ्रेज का मीनिंग समझ में नहीं आया, इस सेंटेंस का मीनिंग समझ में नहीं आया। नंबर थ्री, तीसरा पार्ट, तीसरा पॉइंट, तीसरा स्टेप जब आप पैसेज सॉल्व कर रहे हैं तो तीसरा पॉइंट क्या? तीसरा point, read the questions, read the questions. पूरे क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए और क्वेश्चन पढ़ते समय क्या-क्या पॉइंट नोट करने हैं। एक तो नंबर वन, इसमें फर्स्ट पहली बात टाइप ऑफ द क्वेश्चन, कैसे क्वेश्चन दिए हैं। अब टाइप ऑफ द क्वेश्चन दो प्रकार के क्वेश्चन होते हैं। एक तो ऐसे question beginning with W H word, जो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होते हैं वो क्वेश्चन, और दूसरा वो question beginning with helping verb, जो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं। पहली चीज क्या नोट करनी, टाइप ऑफ द क्वेश्चन, और दूसरी चीज फिर आपको नोट करनी है क्या, टेंस ऑफ द क्वेश्चन। दूसरी चीज नोट करनी है, जिस टेंस में क्वेश्चन है उसी टेंस में उसका आंसर होना चाहिए। क्वेश्चन और आंसर का टेंस एक होना चाहिए। क्वेश्चन और आंसर जो दिए गए हैं उनका टेंस नहीं बदलना चाहिए। इसको चीज को नोट करें। कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन आपके जो क्वेश्चन दिया है वो क्वेश्चन का टेंस पास्ट में दिया है और उसका आंसर उधर जो आप सेंटेंस नोट कर रहे हो वो उसमें टेंस डिफर कर रहा है। क्यों? इसके कई कारण हो सकते हैं।
क्वेश्चन मान लीजिए आपको पूछ लिया, क्वेश्चन कैसे भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन पूछने के लिए आपके बहुत सारी ट्रांसफॉर्मेशन मेथड आपके टच में होनी चाहिए। Question active voice, passive voice, direct, indirect, कैसे पूछा क्वेश्चन, और उस क्वेश्चन का आंसर, वो जो आंसर की लाइन है वो किसमें है। पैसिव में क्वेश्चन पूछा है तो आपको नेचुरली क्वेश्चन का आंसर भी पैसिव में ही देना पड़ेगा। क्वेश्चन इनडायरेक्ट पूछा है तो मैं भी पॉसिबल का आपका आंसर जो उसमें पैसेज में दिया है वो लाइनें डायरेक्ट स्पीच में दी हो, तो उसका इनडायरेक्ट बना करके उसका आंसर लिखो। यानी आपको कुल मिला करके एज ए होल आपको क्या करना है, क्वेश्चन और आंसर का टेंस सेम रखना है, उसको चेंज नहीं करना है। क्वेश्चन और आंसर उनके टेंस को अलग-अलग नहीं करना है। तो तीसरा स्टेप समझ में आया, क्या करना है, रीड द क्वेश्चंस, प्रश्न पढ़िए सारे के सारे, उनका टाइप और उनका टेंस। नंबर फोर, चौथा पॉइंट, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, वोकैबुलरी को चेक करते हैं आपकी वोकैबुलरी। वोकैबुलरी चेक करने के लिए, वोकैबुलरी शब्दकोश, वोकैबुलरी की पावर को चेक करने के लिए कुछ क्वेश्चन, जो लास्ट के क्वेश्चन है, question number seven, six, seven, eight, nine, ये क्वेश्चन किसके लिए, आपकी वोकैबुलरी को चेक करने के लिए। अब इसमें वोकैबुलरी को चेक करने के लिए क्या-क्या पूछा जा सकता है? वोकैबुलरी चेक करने के लिए ये कहा जा सकता है कि इसमें कौन-कौन सी चीजें, मैं भी पॉसिबल उसमें किसी शब्द का सिनोनिम्स पूछ ले। क्या पूछे? सिनोनिम्स। उसका पर्यायवाची पूछ ले, इस शब्द के लिए पैसेज में कौन सा शब्द आया, पर्यायवाची शब्द पूछ ले। उसका समानार्थी पूछ ले कि इसके लिए कौन सा वर्ड पैसेज में यूज में आया। सिनोनिम्स पूछ ले, एंटोनिम्स पूछ ले, एंटोनिम्स पूछ ले। एंटोनिम्स का मतलब क्या, उसका विपरीतार्थी पूछ ले कि इस शब्द का अपोजिट क्या है, विपरीतार्थी, विलोम शब्द अपोजिट, अपोजिट पूछ ले, विलोम शब्द पूछ ले, सिनोनिम पूछ लेता है, अपोजिट पूछ लेता है और प्रोनाउन पूछ सकता है कि इसके लिए कौन सा प्रोनाउन आया, ये प्रोनाउन किसके लिए आया, प्रोनाउन, प्रोनाउन किस नाउन के लिए ये प्रोनाउन यूज में आया।
कुल मिला के आपको ये सोचना है, या फिर पूरा सेंटेंस पूछ लेते कई बार, इस कथन को कहने वाला सेंटेंस बताइए, ये किस सेंटेंस में ऐसी बात की गई, पूरा सेंटेंस पूछ लेता है। तो यानी कुल मिला के आपको क्या करना है, आपको अपनी वोकैबुलरी, और तो है क्या पैसेज, है क्या पैसेज, आपकी कॉम्प्रीहेंशन स्किल और how can you understand the given content and you can answer the question given at the end of the passage. आप उस पैसेज को समझ करके, उस पैसेज को पढ़ करके उसको किस प्रकार से अपने हिसाब से जो क्वेश्चन दिए हैं उसके आंसर, कंटेंट, ये कोई नई बात नहीं है। बच्चे अनसीन पैसेज के नाम से घबरा जाते हैं कि अनसीन है तो क्या हुआ भाई, अनसीन कोई नई बात नहीं है। आपकी बुक में चैप्टर दिए, जब तक आप उसको पढ़ते नहीं वो आपके लिए क्या है, अनसीन है। और जैसे आप उसको एक बार पढ़ लेते हैं वो सारे के सारे सीन हो जाते हैं और आप उन क्वेश्चन के आंसर दे देते हो। तो सेम थिंग पैसेज दिया है, जब तक आप उसको पढ़ते नहीं हो तो अनसीन है, और जैसे आपने उसको एक पहली बार पढ़ा आपके लिए सीन हो गया, आप उसको दो बार पढ़िए फिर सीन हो गया, तीसरी बार फिर पढ़िए और क्वेश्चन का आंसर लिखिए तो सीन हो गया ना। तो अनसीन से घबराना नहीं है कि अनसीन पैसेज पता नहीं कहाँ से आ जाए, तो पता नहीं आपके बुक में चैप्टर भी कहाँ से आए, तो ऐसा नहीं सोचना है कि अनसीन पैसेज है। पैसेज तो कहीं से भी दो, टेक्निक आनी चाहिए आपके पास में, स्किल होनी चाहिए। तो ये चार स्टेप फॉलो करना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। चार स्टेप के अलावा आपको कुछ भी नहीं सोचना है। आपकी ग्रामर की जो बुक दी है उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको समझाइए कि पैसेज को सॉल्व करते समय किन किन पॉइंट्स को ध्यान में रखना है। तो एक बार फिर इनको अपन देखते हैं कहाँ पे आपको समझने की आवश्यकता है। देखिए पहले पॉइंट में समझने की कोई आवश्यकता नहीं, क्या करना है कि पढ़ना ही है, पढ़ना ही पड़ेगा, कोई दूसरा ऑप्शन भी तो नहीं है। वो नाइन मार्क्स यदि आपको अचीव करना है तो फिर क्या करना पड़ेगा, उसको पढ़ना ही पड़ेगा। फिर सेकंड टाइम, सेकंड टाइम थोड़ा सा डीपली चाहिए, थोड़ा उसको थॉरोली पढ़िए, और थॉरोली पढ़ने के बाद उसमें जो चीज़ें, जो वर्ड्स, जो नए शब्द आए, जो फ्रेजेज आए, जो सेंटेंस आए, उनको नोट कीजिए कि भाई ये मेरे लिए डिफिकल्ट है, ये समझ में नहीं आ रहा। लेकिन ऐसा नहीं कि बस वो एक सेंटेंस, एक शब्द, एक फ्रेज आपको समझ में नहीं आया तो पूरा पैसेज आपके लिए डिफिकल्ट हो गया। ये तो सबके लिए भी होता है। वो जो टैलेंटेड टीचर है ना, टीचर के लिए भी यही प्रॉब्लम आ सकती है कि देखा ना आपने, जब हम क्लास टीचिंग करते हैं तो कई सारे वर्ड्स हमारे को ऐसे मिल जाते हैं जिनको हम एट ए टाइम नहीं बता पाते। तो हम क्या करते हैं, वोकैबुलरी की वो जो आपके डिक्शनरी होती है उसकी हेल्प लेते हैं। तो इसलिए ये चीज़ें माइंड में कभी मत बैठाओ कि ये नए वर्ड्स, फ्रेजेस, सेंटेंस आपको नहीं आ रहे हैं तो पैसेज आपसे नहीं होगा। सबसे इजी है, और सबसे इजी इसलिए कि क्योंकि आप जब से इंग्लिश पढ़ना शुरू करते हैं तब से ये आपके टच में आ जाते हैं। अब चलिए तीसरा पॉइंट, थोड़ा सा चौथे पॉइंट में तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्या करना है, वोकैबुलरी आपके पास में वर्ड पावर है, शब्द शक्ति है, word is power, word power है, तो फिर वोकैबुलरी आपके लिए बहुत इजी है। सो इजी कि ये क्वेश्चन जो आ रहे हैं ना सेवन एट नाइन, इनका आंसर आप दे सकते हैं। अब किस चीज़ को सोल्व करना है, वो जो तीसरा स्टेप मैंने दिया मैं उसको क्लियर करूं कि आपका आंसर मस्ट बी ब्रीफ, आपका आंसर बिल्कुल संक्षिप्त हो, क्योंकि कितने मार्क्स का, जस्ट सिंगल वन मार्क, एक नंबर का, तो एक नंबर का आंसर कितना होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस लाइन यहाँ से उठा करके, मोस्टली क्या करते हैं बच्चे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ऐसे बस तीन चार लाइनें उनको लिख के आ जाते हैं। अरे आपका आंसर इसमें है, but that is not proper answer of the given question. उसमें से आप अपने शब्दों में, अपने शब्दों में ही लिखना चाहिए। Write in your own words, own sentences, own language, तब जाकर के आपको मार्क्स मिलेंगे। कॉपी करने में भी, अरे अक्ल में भी नकल चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस टिक मार्क किया और लिख दिया, पड़ोसी से पूछा और लिख दिया, नहीं चलेगा रे। क्यों कि ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अपनी बुद्धि से, अपनी इंटेलेक्चुअल से उसको लिखनी है। तो तीसरा पॉइंट देखिए, तीसरा पॉइंट क्लियर करते हैं। जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो मैंने उसमें पॉइंट बताए थे। तो पहले तो क्या करना आपको, type of the question note करना। क्या दिया है पैसेज में, क्वेश्चन जो पूछा गया वो किस प्रकार का क्वेश्चन हो सकता है। तो पहला क्या टाइप है, डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होने वाला question, the question beginning with W H word. अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना, तो पहले तो देखो क्वेश्चन का स्ट्रक्चर देखो, किस प्रकार का क्वेश्चन होगा डब्ल्यू एच वर्ड वाला, उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, किस प्रकार से आप इसको समझेंगे, स्ट्रक्चर कैसा होगा।
क्या आएगा पहले? डब्ल्यू एच वर्ड, पहले आएगा डब्ल्यू एच वर्ड, फिर हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद मेन वर्ब, उसके बाद object, something more, complement, predicate और क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन पूछा है, यहां पे आपको दो पॉइंट नोट कर लेने हैं। एक तो डब्ल्यू एच वर्ड को नोट करना है कि डब्ल्यू एच वर्ड जो दिया है वो डब्ल्यू एच वर्ड कौन सा और क्या पूछ रहा है। डब्ल्यू एच वर्ड टच में होंगे आपके, डब्ल्यू एच वर्ड कितने हैं, कैसे हैं, क्या है, कौन कौन से डब्ल्यू एच वर्ड है। चलो पहले क्वेश्चन के स्ट्रक्चर देख करके फिर इनको नोट करते हैं। तो डब्ल्यू एच वर्ड कौन सा डब्ल्यू एच वर्ड दिया और वो क्या पूछता, उसका आंसर आपने जो टिक मार्क ऐसे ऐसे किए ना, मार्क लगाए ना यहाँ से लेकर यहाँ तक इस क्वेश्चन का आंसर है, उसमें उस डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर है कि नहीं है, ये नोट करना है। यदि उस डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर उसमें नहीं है, उस क्वेश्चन वर्ड का आंसर उसमें नहीं है, तो फिर टिक मार्क करने से, वो लाइन लिखने से ऑफ नो यूज, कोई मतलब नहीं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना आपको, what to do, it is important to make clear which W H word is given in the question. पहली चीज तो ये। फिर यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड के पास में हेल्पिंग वर्ब मिलेगी और हेल्पिंग वर्ब से आपको उस क्वेश्चन का टेंस पता करना। क्या पता करना? टेंस। कैसे? जिस हेल्पिंग वर्ब को आप देख रहे हैं वो किस टेंस की है और आपका आंसर भी उसी टेंस में होना चाहिए जिस टेंस में क्वेश्चन दिया। अब पैसेज में क्या दिया उसका टेंस देखिए और इस क्वेश्चन का टेंस देखिए, दोनों सेम है तो फिर संतुष्ट हो जाइए, बी सेटिस्फाइड that हाँ ये इसका आंसर है। और अलग-अलग हेल्पिंग वर्ब आ रही है तो फिर थोड़ा सोचिए, दोनों का टेंस डिफर कर रहा है, तो फिर अपनी लैंग्वेज में वो लाइन बना करके लिखिए जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड का आंसर भी आ जाए और उसका टेंस भी वही हो जाए। आप जो आंसर लिख रहे हो ना उसमें डब्ल्यू एच वर्ड वाला जो प्रॉपर आंसर मांग रहा है वो आंसर आना चाहिए, और जो डब्ल्यू एच वर्ड पूछ रहा है वो इधर नहीं मिलेगा। डब्ल्यू एच वर्ड सब्जेक्ट पूछ रहा है तो सब्जेक्ट नहीं मिलेगा, डब्ल्यू एच वर्ड वर्ब पूछ रहा है तो वर्ब नहीं मिलेगा, डब्ल्यू एच वर्ड ऑब्जेक्ट पूछ रहा है तो वो ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा, डब्ल्यू एच वर्ड ये प्रीडिकेट, कॉम्प्लीमेंट, सप्लीमेंट पूछ रहा है तो फिर वो वहां पर नहीं मिलेंगे।
वो शोले वाली फिल्म का डायलॉग सुना आपने? हाँ, हमारे ज़माने की है, आप लोगों के ज़माने की नई फिल्म आ गई। तो उसमें ऐसे थोड़ी पूछा जाएगा, आप ऐसे थोड़ी पूछ सकते हो तेरा नाम क्या है बसंती, हो ही नहीं सकता ना, पॉसिबल ही नहीं। आप डब्ल्यू एच वर्ड पे देखिए, जो डब्ल्यू एच वर्ड इधर दिया ना वो यहाँ पे नहीं आएगा। इसका मतलब डब्ल्यू एच वर्ड जो पूछ रहा है वो आपको आंसर के आंसर में लिखना है। अब इसको क्या करना है, इसको सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट, आपके आंसर से ये क्वेश्चन से आधा आंसर बन जाना चाहिए, बनाने की टेक्निक आनी चाहिए। आधा आंसर तो क्वेश्चन से बना लेते हैं। अच्छे बच्चे क्या करते हैं, अपनी लैंग्वेज में लिखते हैं, अपनी लैंग्वेज, खुद की language, own language, they use own language to answer the question, और उन्हीं के मार्क्स आते हैं। वो कॉपी करना, वहाँ से टेक्स्ट को उठा करके बस कॉपी कर देना, that is no proper method to answer the question. So it is compulsory for you to understand which WH word is given and in which tense the question is asked. So look here, WH word पे ध्यान दें, हेल्पिंग वर्ब पे ध्यान दें और फिर आंसर लिखें। और जो जिसके बारे में WH word पूछ रहा है उसको प्रॉपरली लिखना है। एक तो ये स्ट्रक्चर। अब स्ट्रक्चर डब्ल्यू एच वर्ड बताऊं क्या इस लेवल पे कौन कौन से डब्ल्यू एच वर्ड है। चलो मैं टीचर हूँ, टीच कर देता हूँ आपको, एक बार थोड़ा सा समझा देता हूँ कौन कौन से डब्ल्यू एच वर्ड होते हैं। तो डब्ल्यू एच वर्ड देखिए, डब्ल्यू एच वर्ड ऐसे वर्ड्स जिनमें डब्ल्यू एच आता है आगे और वो किसी चीज़ के बारे में इंक्वायरी करते हैं, किसी चीज़ के बारे में पूछते हैं। डब्ल्यू एच वर्ड फर्स्ट क्या है, व्हाट। इसका अर्थ क्या है, अर्थ क्या है, मैं अर्थ बता रहा हूं भाई, व्हाट का अर्थ क्या है। और वो क्या पूछता है, जानकारी, जानकारी, इंफॉर्मेशन गैदर करता है, इंफॉर्मेशन मांगता है किसके बारे में। डब्ल्यू एच वर्ड सब्जेक्ट पूछ सकता है, वर्ब पूछ सकता है, ऑब्जेक्ट पूछ सकता है, पूरा सेंटेंस पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है। डब्ल्यू एच वर्ड तो किसी के बारे में भी इंक्वायरी कर सकता है। बी श्योर कि डब्ल्यू एच वर्ड आया है तो उसने किसके बारे में इंफॉर्मेशन मांगी, वो जरूरी है, क्योंकि डब्ल्यू एच वर्ड कुछ भी पूछ सकता है। तो यहाँ भी सेंटेंस में देखिए क्या नहीं दिया गया, सब्जेक्ट नहीं दिया तो सब्जेक्ट पूछ रहा है, वर्ब नहीं दिए तो वर्ब पूछ रहा है, और ऑब्जेक्ट नहीं दिया तो ऑब्जेक्ट पूछ रहा है, और सारे दिए तो इसका मतलब आगे कुछ और पूछ रहा है। तो व्हाट, दूसरा word W H E N, when, कब।
क्या पूछेगा? टाइम, समय। जब क्वेश्चन when से शुरू हुआ है तो आपके आंसर में टाइम आना चाहिए। वो वहाँ पे नोट कर लो, जहाँ लाइन पे टिक मार्क किया उसमें ये इसका आंसर है कि नहीं है। W H E R E where, meaning क्या? कहाँ। क्या पूछेगा? प्लेस, जगह, स्थान। W H I C H which, कौन सा, कौन सी, कौन से, जो भी वर्ड बनता है मैं एक लिख देता हूं, कौन सा। क्या पूछेगा? ऑप्शन पूछेगा, अल्टरनेटिव पूछेगा, ऑप्शन पूछेगा, विकल्प। क्या पूछेगा? विकल्प पूछेगा। ये कौन सा, दो चार विकल्प आपके सामने है, उनमें से कौन सी चीज जो राइट है। विच, कौन सा, कौन सी, कौन से। फिर हु, हु, हु से क्या पूछेगा? हु का अर्थ क्या? कौन। क्या पूछेगा? पर्सन के बारे में। लेकिन पर्सन क्या होना चाहिए? पर्सन उस सेंटेंस का सब्जेक्ट होना चाहिए, सब्जेक्टिव के बारे में पूछेगा। W H O M whom, whom का अर्थ क्या? कौन सा, किससे। हुम किससे, ये किसके बारे में पूछेगा? ये भी पर्सन के बारे में। लेकिन पर्सन कैसा, सेंटेंस में किस जगह आएगा? ये ऑब्जेक्ट के बारे में पूछता है। और W H O S E whose, किसका, किसकी, किसके, हुज, ये भी पर्सन के बारे में, लेकिन कैसा पर्सनल प्रोनाउन? पॉसेसिव। उस चीज पर किसका पोजीशन है, पॉसेसिव। और डब्ल्यू एच वाई क्यों, किसके बारे में पूछेगा? रीजन, कारण। और फिर H O W how, how means कैसे, कैसे। और क्या पूछेगा? तरीका, मेथड। ये मेथड पूछेगा, तरीका पूछेगा, वे पूछेगा, टाइप पूछेगा। और हाउ के साथ में फिर दूसरे वर्ड्स जुड़ जाएंगे। हाउ मच मीनिंग क्या? कितना, कितनी, कितने। हाउ मच क्या पूछेगा? मात्रा, क्वांटिटी। क्या पूछेगा ये? क्वांटिटी, क्वांटिटी के बारे में पूछेगा, क्वांटिटी। और हाउ के साथ में मेनी, हाउ मेनी, मीनिंग वही, कितना, कितनी, कितने। क्या पूछेगा? नंबर, संख्या। हाउ मेनी संख्या पूछेगा, संख्या, नंबर, संख्या पूछेगा। और how long, how long word meaning वही कितना, लेकिन पूछेगा किसके बारे में? हाउ लॉन्ग अवधि, समय की अवधि, पीरियड, पीरियड। और how far, far meaning वही कितना, कितनी, कितने। क्या पूछेगा? डिस्टेंस, दूरी, ये दूरी पूछेगा, डिस्टेंस पूछेगा। ओके, अब समझ में आया आपको कि यदि डब्ल्यू एच वर्ड, इनमें से कोई डब्ल्यू एच और भी होंगे, बहुत सारे वर्ड्स हो सकते हैं, बट मैंने आपको कुछ सेलेक्टेड वर्ड्स लिखाए हैं। ये डब्ल्यू एच वर्ड जो दिए हैं, इन डब्ल्यू एच वर्ड में यहाँ पे कौन सा डब्ल्यू एच वर्ड आया और वो क्या पूछ रहा है, इधर ध्यान देना है। डब्ल्यू एच वर्ड, ये वाले डब्ल्यू एच वर्ड हैं और इनका मीनिंग क्या है और वो क्या पूछते हैं, आपके आंसर में ये वाली चीज़ आनी चाहिए, ये वाला इधर वाला पैटर्न आपके आंसर में होना चाहिए। तो इसका मतलब आपने डब्ल्यू एच वर्ड को अच्छे तरीके से समझा है और उसका आंसर आप दे रहे हो। तो कितनी चीज़ें आपको समझ में आई? नंबर वन, पहले तो डब्ल्यू एच वर्ड, दूसरा कि वो क्या पूछता है और उसका अपना आंसर लिख रहे हैं तो उस आंसर में वो वाला प्रॉपर आंसर होना चाहिए। दो चीज़ें समझ में आई। और एक तीसरी चीज़ कि चलो ये तो डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होने वाला क्वेश्चन है, इसलिए उसका आंसर आप ऐसे लिख सकते हैं। लेकिन यदि सेकंड टाइप आ गया, type first, type first, type second आ गया, टाइप सेकंड आ गया, तो फिर कैसे लिखेंगे, किस प्रकार से अपन इसका आंसर लिख सकते हैं। टाइप सेकंड में क्या कर सकते हैं, टाइप सेकंड में देखो कि हेल्पिंग वर्ब से शुरू होने वाले क्वेश्चन, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्टिंग होने वाले क्वेश्चन। अब हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन शुरू होता है तो आपका आंसर क्या होगा, पहले तो उसकी स्ट्रक्चर समझो कि उस सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होगा। स्ट्रक्चर क्या होगा समझ लीजिए, क्या होगा स्ट्रक्चर, कैसे होगा। पहले हेल्पिंग वर्ब आएगा, हेल्पिंग वर्ब प्लस Subject plus main verb plus object something more question mark. बस। यदि हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन पूछा है तो आंसर तो बहुत इजी है। हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन शुरू हुआ है तो उसका या तो आंसर यस हो सकता है या उसका आंसर नो हो सकता है। बस ये दो वर्ड पहले आने चाहिए। हेल्पिंग वर्ब से क्वेश्चन पूछा है तो उसका आंसर इन दो शब्दों से शुरू। If the expected answer is affirmative then the answer will start with yes, and the expecting answer is क्या है, निगेटिव, तो फिर किससे शुरू होगा, नो से। नो से स्टार्ट होगा, निगेटिव होगा। अब स्ट्रक्चर क्या होगा, इसको सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट कर दो तो क्या आएगा, बस इसी को लिख देना, यस लिख करके कोमा लगाई, यस लिखा, subject, helping verb, main verb और object, something more, full stop. No से शुरू हुआ तो नो लिखा पहले, कोमा लगाई, सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, फिर नॉट लिखा और फिर मेन वर्ब लिखी, ऑब्जेक्ट लिखा, समथिंग मोर, फुल स्टॉप। ये दो मेथड है। टाइप सेकंड आया है तो इस प्रकार से कभी-कभी क्या करते हैं, वो अल्टरनेटिव क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपको। अल्टरनेटिव क्वेश्चन कैसा, वो क्वेश्चन लिखा और उसके ऑप्शन दे दिए ए बी सी डी, तो आपको इसमें से जो ऑप्शन करेक्ट है उसका नंबर ब्रैकेट में लिखना है या फिलअप करना है। तो ये आपको समझ में आएंगे किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कैसे क्वेश्चन का आंसर देना है, किस प्रकार से आप पैसेज को सोल्व कर सकते हैं। बट एक चीज़ मैं क्योंकि हर एपिसोड में एक कोटेशन दोहरा देता हूँ, practice makes a man perfect. So it's on you how to get good marks. Teacher को मार्क्स नहीं लाने हैं, स्टूडेंट को लाने हैं। तो इसका मतलब सीखने की ड्यूटी आपकी, सिखाने की मेरी। मैं सिखाने का काम कर रहा हूँ तो सीखने का काम आप कर रहे होंगे, ऐसा मैं सोचता हूँ। और दूसरी बात कि पैसेज को अच्छे तरीके से सॉल्व करने का मेथड है, तरीका समझाया, बट एक दो पैसेज सॉल्व कीजिए, समझिए और उसमें से आंसर लिखिए।
मुझे सेंड कीजिए या मुझे कॉल करके पूछिए कि सर इसका आंसर कैसे होगा, क्या करेंगे, ये पैसेज है मैं सोल्व कर रहा हूँ, तो मैं आपकी हेल्प कर पाऊँगा। So guys, keep in your mind how to answer the passage properly and appropriately. फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक bye, have a nice day, thank you, thank you very much.